हेलो आप्रियन क्लाश अज क्लाश स्टेंथ के क्वेस्सन नमर 2 की बात करते हैं तेखते क्वेस्सन मुर दो में क्या काता है काता है पॉलता है दर्साय कि कोई भी धनात्मः बिश्ञ्पूर्णंग 6Q-1 या 6Q-3 या 6Q-5 के रुपका होता है जहां क्यों कोई क्या है प्लस में रहता है वी सम उसको बोलते हैं जो दो से नहीं करता है ठीक है पुर्णांक ठीक है पुर्णांक की बात करें पुर्णांक दोनों पर यहां बोल दिया धनातम थे प्लस वहला ही रहेगा ठीक है इस रूप का होता है जांक कोई पुर्णांक है नहीं हमको सीध करने बोल रहा है प्रस्न को चली शॉल्प करते हैं लिखेंगे solution लिखेंगे यहाल लिख सकते हैं माना ठीक है A ब्राबर भाज B ब्राबर भाजक ठीक है B ब्राबर भाजक ब्राबर 6 देखिए question में यह दिया है आपको पता होगा कि 6 आप वहां किसे लिए तो हम बता देते हैं A ब्राबर फर्मला होता है B Q पलस R Q आर के जगा पर 1 हो रहा है B के जगा पर 6 इसलिए हम लोग क्या कि यहां पर इसलिए हम लोग छो लिए तथा Q ब्राबर भागफल तथा यहां नहीं डालिए क्योंकि लाशन डालाज़ता है तथा R ब्राबर 6 फल क्या होता है 6 फल जोकि 6 फल होगा हम लोग का आप ही बताईए यह चाहाँ अगर हम किसी संख्याओं को 6 से भाग देंगे किसी संख्याओं को अगर हम 6 से भाग देंगे तो सेसफ़ल अनुमानित बच सकता है क्या सेसफ़ल 1 भी बच सकता है 1 भी बच सकता है 2 भी बच सकता है 3 भी बच सकता है 4 बच सकता है 5 बच सकता है लेकिन 6 नहीं बचेगा 6 से यह कट जाएगा कैसे रख में थोड़ा सा दिखा देते हैं अगर माली जायम 6 से भाग दें 7 को ठीक है 11 को देते हैं क्या देते हैं देखिए 6 में 11 को भाग देते हैं तो last highest कितना बचता है 5 से सफल बचता अगर 10 रहता तो 4 बचता अगर 9 रहता तो 3 बचता आठ रहता तो 2 बचता ठीक है 7 रहता तो 1 बचता येकन 6 रहता तो 0 बचता 5 तो कटेगा ये नहीं और यहां गर बारा कर दें तो successful नहीं बचेगा ती हम लोग का अनुमानित क्या बच सकता entrepreneurial 5 तक बच सकता ठीक है अब लिखेंगे हम लोग यहाँ पर यूकलीड बिभाजन एलगोरित्म का परियोक्षिय ठीक है फर्मुला होता है ए बराबर बिक्यू प्लस आर जहां आर इसके बराबर होता है अब लिखेंगे हम लोग यहां पर देखिए जो प्रस्म दिया है 6Q प्लस 1 6Q प्लस 3 6Q प्लस 5 इस रूप में हमको लाना है तो देखेंगे 6Q प्लस 0 प्राबर 6Q यह दूसरी कटेगा बिल्कुल कट जाएगा जो दूसरी कट जाएगा वो सम्संख्या होता है जो नहीं कटेगा वो क्या होता है भ्षम प्लस 1 zau firms लिखेंगे सम पुरुनांक क्या लिखेंगे सम पूरुनांक ठीक है अब दखी जरग कहलब कर देथा हूं 9 व्त पूरुनांक विसम पूर्णाग ठीक है अब फिर देखिए यहां क्या है दो है तो दो लेंगे हम लोग जो कि यह भी दूसरे कर जाएगा यह भी दूसरे कर जाएगा क्या हो गया सम पूर्णाग ठीक है आप क्या लेंगे फिर ठीरी देख़ें यह तो दुसरे कट जागा पर यह कटने वफला नहीं है यह क्या हो गया अभी सम पूरनांख ठीक है 6Q पलस 4 क्या हो गया यह सम पूरनांख क्योंकि 2 से 6 भी कट जागा और 4 भी कट जागा फिर 6Q प्लस 5 दूसे चोकर जाग लखन पांस नहीं कट गए इसलिए क्या होगा यह बिशम पुर्णांग ठीक है तो देखिए अब क्या देख सकते हैं कि 6Q प्लस 1 6Q प्लस 3 6Q प्लस 5 के रूप का होता है देखिए आ गया होगा आपका 6Q प्लस 1, 6Q प्लस 3, 6Q प्लस 5 का रूप का होता है अट 6Q या 6Q प्लस 1 या 6Q प्लस 2 या 6Q प्लस 3 या 6Q प्लस 4 या 6Q प्लस 5 के रूप का होता है फिर इक बार समझा देते हैं माना A प्रावर भाज अब ब्रावर भाज है जोकी चों दिया हुआ कोंसन में Q ब्रावर भागफल तता R ब्रावर सेश्फल ठीक है तो अब बताई छे से भागदेंगा उसे एक कम सेस्फ़लान मानित बच सकता है 0 से लेकर सेस्फ़लाम छोज दे रहे तो 0 1, 2, 3, 4, 5 तक लास्ट बच सकता है युकलीट भी बाजन अलगोरित्म का प्रियोग से यह ब्राबर BQ प्लस R जहां R R ग्रेटर दन 0 6Q प्लस 0 एक बार ले लिए तो 6Q आगया जोकि दूसरे कट जागा संपुर्णंग जो दूसरे ने कटेगा विसंपुर्णंग यह दोनों कटरा दूसरे संपुर्णंग यह ने कटेगा विसंपुर्णंग यह कट जागा संपुर्णंग यह ने कटेगा विसंपुर्णंग अता इस रूप का जो रूप मुकों बोला तो वो प्राप्त हो रहा है तो लिख देंगे इतना अतना ब्राबर होता है इतना की रूप का होता है ठीक है कोसेन 3 किसा पैरेड में चौसा सोला सोदैस्यों वाले एक सेना की टुकड दीस सदैस्यों वाले एक आर्मी पीछे मार्च करना है मतलब क्या हुआ किसी पैरेड में 16 सदस्यों वाले एक सेना ठीक है सेना मतलब आर्मी की टुकर में 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बेंड के पीछे मार्च करना है बलता दोनों संभू को समान संख्यां वाले इस्तंबों में मार्च करना मतलब दोनों संभू के समान संख्यां में मिलुकर करना विवाजीत करना उन्हों संख्यां बताई जो अधिक स अधिक क्या है जिसमें मिलुकर से बता D सकते हैं पहले इडिए ठीक है थे अगर बड़ी से बड़ी संख्यां बोल में दो H कि जले पनाते हैं कोश्चन है छोसा सोल्ल और बड़ा यह है यह होगी हम लोगा छोसा सोल्ल और बी होगी हम लोगा बड़ीस ठीक है तो देखिए लिकेंगे हम लोग यूकलीड बिभाजन का परियोग से थोड़ा विडियो लोने प्रोगलम होता देख लेजिए फिर से क्या लिखें हम लोग यूकलीड बिभाजन अलगोरित्म का परियोग से ठीक है फर्मला क्या होता ए बराबर बी क्यू प्लस आर जहां और ग्रेटर दन जीरो ठीक है चलिए भाग देते हैं से काम करते हम लोग हर बार करते हैं क्या करेंगे 32 से हम लोग 616 को डिवाइट करेंगे आप देखिए क्या होता है 32 एकम 32 कितना बच गया 11 में दू गया नौ 5 में तिन गया दूख देखिए आप आंदाज है लगा सकते 32 गुना 10 करते हैं तो होता है 32 जो किसे ज़्यादा हो रहा लगभग 9 के टेबल में जा सकता है देखते हैं कि देखिए नौध नौठारा के आठ हात में एक नौध यह सताइस सर एक अठाइस है दूसर अठाशी आ जाता है तो लिख देंगे हम लोग 9 कटेबल में दूसर अठाइस शुरलों में आठ गया आठ पूरा खतम आठ से क्या करेंगे हम लोग 32 को भाग दे देंगे आठ च स्टेप टू चलिए 32 शेशपाल 0 ठीक इसके सामने वला या उपर ले सकते तो एंसर होगी हम लोग का 8 इंसर मिला सकते हैं ठीक है उम्मीद करता हूं को संध्री भी आपको समन्म आ गया होगा तो यह कोसंद 4 कोसंद 4 देखी क्या बोलता है यूकलिट भी बाजन परिमिका का परियों करके माना Х कोई बनात्मांग पूर्नांग लिए 3m या 3m प्रस वन के रूपका होता है यानि को यह सिदिक करना है कि उखलीट विवाजन परिमिका का परियों करना है टीक है और किसी दनातमाग पूर्णाउंक का work work मतला square करना है किसी पूर्णाउंक M के लिए 3M या 3M plus 1 के रूप का होता है तो देखते हैं देखि hysteria हम लिख लिए माना X कोई दनातम कपूर्णाउंक है दनातमाग पूर्णाउंक है तब इसी 3Q या 3Q plus 1 या 3Q प्लस 2 के रूप में लिख सकते हैं ठीक है परती एक को परती एक को वर्ग करने पर परती एक को वर्ग करने पर फिर से लिख देते हैं यह से लिखाया परती एक को वर्ग करने पर ठीक है जैसे कि यहां है 3Q का स्कूर तो इसको दोबार करेंगे 3-9 हो जागा 9Q स्कूर इसको 3M की रुख में लिखने हैं बोला 3, ले लेंगे जागा 3-9Q स्कूर यानि हो जागा इसको 3M जहां जहां 3 जहां M ब्रावर 3Q स्कूर है ठीक है? देखे क्या किया है? परतिक स्कूर करने पर 3Q ब्रावर हो जागा 9Q स्कूर 3M की रुख में बोला जितना बोलागा उतना ही कॉमन लेंगा 3M बोला 3 यानि 3 कॉमन ले लिए 3, 3, 9Q स्कूर आगया इसको लेख सकता है 3M क्या लेख दिए इसको 3 और इस पूरा को परतिक कॉमन बोला वर्क करने पर है ना परतिक क्यों वर्क करने पर यहां देखे 3Q प्लस 1 को ले रहे है 3Q प्लस 1 का हो जागा 3Q स्कूर प्लस 2AB यह निए 2B के समयने 1 है तो 2A के समयने 3Q प्लस इंटू 1 मिष्टे हो चुका है कर दिते हैं इंटू 1 कर दिये प्लस 1 अब क्या आओगा 3 का स्कूर 9 तिन दुना च्वह एकम च्वह क्यों प्लस 1 कॉमन ले लिए तो 3 3 जा 9 ठीक है 2 जा 6 प्लस 1 तो बार ले लिए 3M प्लस 1 अब M ब्राबर लिखेंगे जहां M ब्राबर हो जागा 3Q प्लस 2Q ठीक है ठीक है 3Q प्लस 2 का हॉल स्कूर तो पहले बता दिया फ्रमुला A स्कूर होता है प्लस 2AB प्लस B स्कूर तिन का स्कूर 9 Q स्कूर हो गया तिन दुना च्वह ना 12 Q प्लस 2 का स्कूर 4 को लिख सकते हैं 9 Q स्कूर प्लस 12 Q प्लस 4 को लिख सकते हैं 3 प्लस 1 ठीक है आप क्या करेंगे हम इसको common ले लेंगे 3 ले लिए common 3 3 जा 9 square 9 Q square 3 4 जा 12 Q प्लस 3 एकम 3 ठीक है प्लस 1 इसको ले सकते हैं 3 bracket बालग पुरो M मान लिए प्लस 1 जहां M राबर जागा bracket बालग 3 Q square प्लस 4 Q प्लस 1 अत्ता इसको लेख सकते हैं 3 M या लिख सकते हैं ठीक है अत्ता 3 M या 3 M प्लस 1 की रूप में लिख सकते हैं कोस्टन 5 देखिए बलता यूकलीट भी भाजन प्रेमिका का पर्योग करके या दिखाईए कि किसी धनात्म पूर्णान का घान अब के बार क्या पूछ रहा अगला कोस्ट में पूछा था वर्ग लिखने इसमें क्या पूछ रहा घन सेम कोस्टन एक पर्सेंट भी चेंज है तब इसे 3Q या 3Q प्लस 1 या 3Q प्लस 2 के रूप में लिख सकते हैं सेम कोस्टन आते मिल गया उसका भी यहां लिखा पर्तिक को वर्क करने पर जाकि यहां क्या लिखा पर्तिक को गहन करने पर सारा अखम गहन कर दिया 3Q का गहन की है 27Q हो गया क्यूब का पावर क्यूब 9 कॉमन नहीं क्यूब क्यूब 9 M की रूप में लिखने बोला कोस्टन देखिए ठीक है तो 9 M इसको माल लिए जाए M ब्राबरी ब्रेकेट का होगा फिर इसका A प्लस Q में तोड़ द पूट करने पर आगे हम लोगा आप देखिए 3 का क्यूब होगी हम लोगा 27 Q ठीक है 27 Q और 3 का स्क्वर हो जागा 9 9 तिया 27 Q स्क्वर देखिए 27 Q स्क्वर हो है पलस क्या है 3 3 जा 9 9 1 9 3 9 9 9 9 9 लिख दिये 9 Q लिख दिये ठीक है प्लस 1 प्लस 1 लिख ठीक है आप क्या करने यहास हम लोग 9 कोम ले लेंगो जागा 9 37 Q स्क्वर 9 9 9 9 9 9 0 1 इसको दिसके 9 यह ब्रेकेट बलाको M प्लस 1 9 M प्लस 1 जाहां M ब्राबर जागा पूरा ब्रेकेट का देखिए पूरा 3 Q प्लस 3 Q 3 Q स्क्वर प्लस यहां एक रिखाई हुगा फ्लस क्यूब, ठीक है, यहां हमें लोग लिखते हैं, फिर सेम प्रोसेस करेंगे, 3Q प्लस टू का हला स्टू का क्यूब, 3Q, 3A स्क्वर, 3A ब्लस टू, फिर, 3Q उन्टू का स्क्वर, प्लस 2 का क्यूब फिर 2 Q, प्लस एट नाइन एम प्लस एट जहां एम ब्राबर थ्री क्यूब क्यूब प्लस पुरा ब्रिकेट बने यहां से आप यहां तक लिख सकते हैं एम प्लस एट के रूप में हम लेख सकते हैं तो एकपंड एक आज क्लियर हो गया अब अगले टॉपिक में बात करेंगे हम लोग एकपंड डो